मोबाइल फोन आज की लाइफस्टाइल का सबसे अहम हिस्सा हो चुका है। लोग मोबाइल फोन के इतने ज्यादा आदी हो चुके हैं कि एक पल भी उससे दूर नहीं रह पाते। लेकिन कई बार इसी फोन को यूज करते समय आप झल्ला जाते हैं, परेशान हो जाते हैं और इसकी वजह होती है फेक कॉल या तो फिर अनजान नंबर से बार बार फोन आना। ज्यादातर लोग अपने रोजमर्रा की जिंदगी में बिजी रहते हैं या फिर वो चाहे ऑफिस में हो या फिर घर, तभी अचानक आपको एक अनजान नंबर से कॉल आता है। आप अपना सारा जरूरी काम छोड़कर उस फोन को उठाते हैं, लेकिन कई बार आपको ये फोन गैर जरूरी लगता है। अब telecom regulatory authority of India यानी कि ट्राई ऐसे अनचाहे कॉल्स और मैसेजों पर नकेल कसने की तैयारी में है। ऐसे ही फर्जी कॉल और मैसेज पर लगाम लगाने के लिए ट्राई नए नियम को लागू करने जा रही है। ट्राई ने एक कंसल्टेशन पेपर तैयार किया है जिसमें एक दिन में 50 से ज्यादा कॉल और एसएमएस भेजने वालों की जांच होगी, क्योंकि ये टेलीमार्केटिंग वाले कॉल्स और मैसेज हो सकते हैं जो मोबाइल यूजर्स पर्सनल नंबर से कॉल और मैसेज करके परेशान करते हैं। इससे फर्जी कॉल और मैसेज करने वाले सिम कार्ड को ब्लॉक करने में मदद मिलेगी। एक रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी से मार्च 2024 में 14 लाख ऐसे सिम कार्ड की पहचान हुई जिससे रोजाना करीब 50 से हजार मैसेज और कॉल किए जाते हैं। ट्राई का मानना है कि ऐसे सिम कार्ड फर्जी मैसेज और कॉल की वजह हो सकते हैं। तो वहीं ऐसे करीब 4 लाख सिम कार्ड की पहचान हो चुकी है जिससे रोजाना 50 से ज्यादा मैसेज भेजे गए हैं। साल 2022-23 में टेलीकॉम कंपनियों की ओर से करीब उनसठ हजार मोबाइल नंबर को ब्लॉक भी किया गया है। ट्राई की नई गाइडलाइन की सख्ती के बाद लोगों को ऐसे फेक कॉल से छुटकारा मिल सकता है। इसके लिए अब सभी टेलीमार्केटिंग कॉल को 140 सीरीज पर माइग्रेट करना होगा ताकि इनकी बेहतर मॉनिटरिंग और कंट्रोल किया जा सके। इसके लिए सभी टेलीकॉम कंपनियों को 30 सितंबर तक का समय दिया गया है। इसके अलावा 1 सितंबर से किसी भी मैसेज में यूआरएल, ओटीटी लिंक और कॉल बैक नंबर नहीं भेजा जा सकेगा। ट्राई की सख्ती के बाद टेलीकॉम कंपनियों की टेंशन बढ़ चुकी है। ट्राई ने अपने नए नियम से साफ कर दिया है कि मैसेज को लेकर सभी टेलीकॉम कंपनियों को अपना सिस्टम दुरुस्त करना होगा। 1 नवंबर 2024 से हर मैसेज को भेजने वाले और रिसीव करने वाले की पूरी जानकारी उनके पास होनी चाहिए। अगर टेलीकॉम कंपनी के पास किसी भी मैसेज में यह जानकारी नहीं है तो उसे रिजेक्ट करना होगा। fake phone calls और मैसेज को रोकने के लिए ट्राई की सख्ती का असर लापरवाही करने वाले अफसरों पर भी देखने को मिलेगा। ट्राई का कहना है कि हेडर या कंटेंट टेम्पलेट में गड़बड़ी पाए जाने पर उस कंपनी के सभी हेडर और कंटेंट टेम्पलेट को सस्पेंड कर दिया जाएगा। इसके बाद उन्हें वेरिफिकेशन की प्रक्रिया से गुजरना होगा। उन्हें दोबारा से काम करने की मंजूरी देने से पहले लीगल प्रक्रिया पूरी करनी होगी। फेक कॉल्स और अनचाहे कॉल्स पर नकेल के लिए ट्राई लगातार नियम बनाता रहा है।
ट्राई की नई, इस नई गाइडलाइन को जारी करने का मकसद कि लोगों को अनचाही कॉल से छुटकारा मिले। ट्राई मैसेजिंग सिस्टम को पारदर्शी और स्पष्ट भी बनाना चाहता है। ट्राई की प्राथमिकता कंज्यूमर और उनके हित में है। लोगों को फर्जी मैसेज और आर्थिक फर्जीवाड़े से बचाने के लिए कदम उठाना बहुत जरूरी है। ट्राई की सख्ती का मकसद यही है कि लोगों को गैर जरूरी प्रमोशन कॉल और मैसेज से बचना है, बचाना है। टेलीमार्केटिंग कंपनियां उन लोगों को भी कॉल और मैसेज करती हैं जो नहीं चाहते कि उनके पास ऐसे कॉल या मैसेज आए। बीते कुछ सालों के दौरान अनचाही कॉल और मैसेज को लेकर ट्राई के सामने कई मामले सामने आए। ट्राई ने ऐसे ही फर्जी कॉल्स और मैसेज पर रोक लगाने के लिए सख्त गाइडलाइंस भी जारी की। ट्राई की ये गाइडलाइंस 1 सितंबर से लागू हो जाएंगी। ऐसे में यही उम्मीद है कि इसके बाद आपके फोन पर फर्जी कॉल्स और मैसेज नहीं आएंगे।